नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अस्था कोशिक और बहराइच से इस वक्ट की बड़ी खबर आ रही है बहराइच के एक गाउं में एक भेडिये को घेर लिया गया है यह इस वक्की बड़ी अपडेट सामने आ रही है बहराईच में युद्ध स्सकर पर भेडियों के लिए सर्च ऑपरेशन चल रहा है बीच बड़ी अब लेटिये की एक गाउ में भेडिये को घर लिया है पुर्वा में एक भेडिया घर लिया है आपको बता दे कल भी भेडियों का अठैक हुआ है जिसमें एक बच्चे की मौत हुई है, एक बुज़र महिला घायल हुई है मुख्यमंत्री ने खुद इसको आपदा घोशित किया है और कहा है कि हर साल पकड़े जाना चाहिए भेडिये को और इसको खबर ये कि बहराईश के हिंदू पुर्वा गाउं में एक बेडिये को गाउवालों ने घेर लिया है सीदे अब आपको लिए चलते हैं हमारे सेवगी राजीव इसको ग्राउंड जीरो पर मौझूद है राजीव क्या ताज़ा अपडेट आपके पास लोगों ने लाठी डंडो से भेडिये को घेरा है क्या प्रशासनिक मदद भी उन तक पहुँच पाई है प्रशासन पहुँच पाया उस लोकेशन तक अब दिखी इस वक्त में बहराईशी मैसी छेतर के उसी हिंदू पुर्वा गाउं में खड़ा हूँ इस बेडिये ने एक मासूम बच्ची को सिकार बनाया है जिसके चलते बेडिये की हमले में उसकी मौत हुई है ऐसे में कुछ लोग यहां मौझूद हैं जिसे हम बात करने की कोशित करेंगे और इसके साथी साथ आपको दिखाना भी चाहेंगे कि इस वक्त जो बेडिया है वो इधर भागा हुआ है तो आप देख सकते हैं कि चारो तरफ खेतों में जो किशान है जो ग्रामीन है वो लाठी डंडे और भाला लेकर इस वक्त उसको घर के रखा है बनाय की टीम को भी जानकारी दी गई है और आप देख सकते है कि सैक्डो की संख्या में हम अपने स्वयोगी से चाहेंगे कि चाहें उमाहिलाएं हों चाहें ग्रामीन हों वो इस पूरे आपरेशन में जटे हुए है एक बार दादा कहां पर दिखाए भई बेडिया इधर आप देज सकते हैं कि यहां पर सैकड़ों की संख्या में सभी लोग सभी लोग यहां यहां पर इस पूरे मक्य के खेत में लगे हुए हैं ना सिर्फ एक तरफ से बलकि हर तरफ से इसको घेरा गया इस दोरान वनभाग की टीम को भी जानकारी दी गई है कि वो यहां पर ततकाल ड्रोन कैमरे लेकर पहुंचे ताकि यहां पर ग्रामीनों के साथ उसे यहा से बाहर निकलने ना दिया जाए आप सकते हैं कि तमाम लोग यहां पर मौझूद हैं और कहां पर पेड़िया देखा था कितनी दिर पर पर देखा गया था इधर देखा गया था एक घंटे पहले देखा गया घर के पास और नहीं लेकर तो हम लोगों चैनम लोग वापस भागे है अपो यह पतल आपिर सब्सक्राइब अदर चेन admits से लेकर भी खड़े हैं और हर तरब से इस पूरे खेत को घेर रखा है और कोशिश कर रहे हैं कि जो यह आदम खोर भेडिया बीते 48 गंटे से इस इस इलाके में आतन का पर्याय बना हुआ है उसको किसी भी कीमत पर पकड़ा जाए क्योंकि पड़ोस के बैठे हैं बेडिये कहां दिखा है अभी मैं आया हूँ आप देख सकते हैं कि यह सर्च ऑपरेशन जो ग्रामीनों का है उन्हों खुद इस पूरे ऑपरेशन बेडिया की कमान संबाल लग की है क्योंकि वन विभा को कई बार सूचना दी गई जब तक वन विभा की टीम मौके पर पहुंचती है तब तक यह सातिर बेडिया जो है मौके से फरार हो जाता है शेतर से निकल जाता है इसलिए अब यह सर्च ओपरेशन इन ग्रामिनों ने खुद शुरू किया है आप देख सकते हैं कि पूरे गाओं के लोग इस वक्त घरों से निकल कर इस खेट के आसपास आकर खड़े हुए हैं हर तरफ से प्रयास किया जा रहा है चाहे बच्चे हों चाहे बुड़े हों बुजुर्गों सभी ल अदम खोर भेडिया किसी दिन इनके बच्चे को भी शिकार बना सकते हैं आप देख सकते हैं कि एक टीम इधार है आगे पानी भरा हुआ है दूसरे जो ग्रामिन हैं वो दूसरे छोर पर गेराव करते हुए नजार आ रहे हैं बीते एक घंटे से ये प्रयास किया जा रहा ह है कि किसी भी कीमत पर जब तक वन विभाग की टीम मौके पर न पहुंचे तब तक इस भेडिये को इस छेतर से बाहर नहीं जाने देना है अब देखना ये होगा कि मौके पर ये टीम कप पहुंचती है क्या यहां के लोग ग्रामिन इस भेडिये को पकड़ने में कामयाब ह या एक बार फिर ये सातिर भेडिया इनके चंगुल से बाहर जाता हुआ नजर आएगा। का आलम देख सकते हैं कि न सिर्प ये युवा बलकि पूर्य घरों की महिलाएं भी इस वक्ते इन खेतों के बॉर्डर पर खड़ी हैं मेडों पर खड़ी हैं और जो दहसत कायम है उसका खत्म होने का इंतजार कर रही है इस दौरान वनिभाग की टीम को भी सूचना दी गई ह क्योंकि ये बहुत खतरनाक आदम खोर भेडिया है इसलिए ग्रामीडों को बहुत अंदर जाने में भी डर लग रहा है इंतजार किया जा रहा है कि वनिभाग की टीम यहां पर पहुंचे और इस भेडिये को पता लगाया जा सके है कि इस वक्त भेडिया कहां पर है तो कु है और महिलाएं भी जोर शोर से जो है पूरी हिम्मत के साथ यहां गन्ने और मकई के खेतों में जो है वो दिखाई दे रही है लेकिन राजीव सवाल यह है कि क्या कोई प्रशासनिक मदद इन तक पहुंच पाई है ड्रोंस का इस्तमाल हो रहा है ट्राइंकुलाइजर कर रहे हैं कि अभी भी भेडिया यहां है जल से जल उस भेडिये को पकड़ा जा सके लेकिन इस बीच बड़ी अपडेट ही है कि भेडिये ने आज सुबा सुबा एक और हमला किया है जिसमें बच्ची की मौत हो गई है और बुजुर मैला घायल और कुछ लोगों का यह भी भी इसमें शामिल है राजीव हमारे सैयोगी लगातार ग्राउंड जीरो से हमें ताजा तस्वीरे दिखा रहे हैं लोगों से बात कर रहे हैं राजीव यह तो लोगों ने अपनी सूजबूज से सिलाके को घेरा है क्या प्रशासनिक मदद अभी इन तक पहुंची है तो लगता है राजीव डिसकनेक्ट हो गए हैं एक बार फिर से उनको अपने साथ जोड़ेंगे लेकिन आपको ताजा तस्वीर और अपडेट बता देते हैं आज ही सुबा भेडिये ने एक और हमला किया जिसमें बुजर्ग महिला जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं उनको चोटे आई हैं उनका अस्पताल में इलाज चल रहा है लेकिन एक बच्ची की मौत भी हो गई है तो बहराईच में भेडियों का आतंक जारी है रात में आदम खोर भेडिये ने अलग-अलग जगा तीन हमले किये और इस हमले में एक बच्ची की जान चली गई हमले मे बुज़ूर महिला बुरी तरह से घायल हो गई जबकि तीसरे हमले में एक लड़का घायल हुआ है उदर सीतापूर में भी भेडिये नोग बच्चों पर हमला किया बच्चों को बचाने के लिए मां ही भेडिये से भिड़ गई तो सिर्फ बहराइच ही नहीं सीतापूर तक भेडियों का आतंक है यहां भी हमले शुरू हो गए हैं यहां पर बताय जा रहा है कि बच्चों पर हमला किया लेकिन मां ही भिड़ गई भेडिये से और एक बर फिर से बाचीत की कोशिश करते हैं राजीव से राजीव बहराइच के हिंदू पुर्वा गाउं में लोगों ने तो घेर लिया है आसपास सबी खेतों को और उनका ये दावाए कि इसी एरिये में हो सकता है लेकिन प्रशासनिक ड्रोन भी है जिनसे सही सही लोक प्रशासनिक मदद इन ग्रामीड को नहीं मील सकी है क्योंकि आपसे कुछ देर पहले ही इन लोगों ने इस बेडिये को देखा है जिसके चलते आप देख सकते हैं कि ये लोग अपने अस्तर से कांबिंग करते हुए नजार आ रहा हैं आप देख रहा हैं कि चारों तरफ से ये वेटलैंड है जिसके चारों तरफ से इन लोगों ने गहराओ कर रखा है दूसरी और सैकडों की संख्या में ये ग्रामीड है आप देख सकते हैं कि पूरी मेड पर जितने संसाधन ग्रामीड अस्तर पर जुटाए जा सकते हैं उनके जरिये ये आपरेशन किया जा रहा है वन विभाग की टीम को भी इंफर्म किया गया है कि वो ततकाल पहुंचे क्योंकि अगर इन्हें समय रहते ड्रोन कैमरों की मदद मिल जाएगी तो इस बेडिये को पकड़ा जा सकेगा जिसका इंतजार भी किया जा रहा है आप देख सकते हैं कि लोग इंतजार करें दू देखना यह होगा कि क्या समय रहते वन वाग की टीम यहां पर पहुंच पाती है और इस बेडिये को आज यहां से पकड़ पाती है या नहीं क्योंकि इसी से चंद कदम दूर महज तीन से चार किलो मिटर दूर आज सुबा करीब चार बजे यह बेडिया एक गाउं में घु लेका बतीजा नाम के सहवाज नाम का चोग रहा है अपने घर के पास देखा आदमी को अवाद दिया यह मकई में बिला मकई से इधर आदमी मेरे चचा घास लेके आ रहे थे यहां पे देखा गया यहां से किदर यह किदर छुब गया है आप देख सकते हैं कि क्योंकि इस जो ये मक्य का खेत है इसके बाद वेट लैंड है यानि पानी भरा हुआ है इसके कारण जो ग्रामीड है आपको ये इस पूरे इलाके की मेड पर नजर आ रहा है आगे नहीं बढ़ पा रहा है चारों तरब से ग्रामीडों ने इस गाओं के लोगों ने इसको घेरा है ताकि ये जो भेडिया है यहाँ से आज बचके ना जा सके और दूसरी और वनिभाग की टीम को बुलाया इन फार्म किया गया है ताकि जो वाइल लाइफ एक्सपर्स हैं उनके साथ टीम यहाँ पर पहुँच कर एक बार फिर इसे पकड़ने का प्रियाज करें अब देखना यह होगा कि वनिभाग की टीम कितनी देर में यहाँ पहुच पाती है क्या वो जो तमाम अत्यादूनिक संसादन है चाहे वो धर्मल कैमरा हो या फिट्रोल कैमरा हो उसके जरिए इस वेट लैंड में छिपे बिल्कुल और फिलाल तो ऐसा लग उसकी सही लोकेशन क्या है और क्या वाकई आज इसको पकड़ा जा सकता है आपका शुक्रिया अपडेट के लिए आप नजर बनाए रखिए और फिलाल आपको तस्वीरे बता रहे हैं और इन बारा तस्वीरों में आप अब तक की पूरी अपडेट देख पा रहे हैं आज सुबा ही एक बच्ची को माड डाला भेडिये ने फिर से उसने हमला किया तीन अलग अलग जगों पर इस भेडिये ने हमला किया है गाउं बदल रहा है ये बेडिया आज यहां अटैक करता है तो फिर दूसरे गाउं में अटैक करता है लगातार गाउं बदल बदल के लोगों को शिकार कर रहा है महिला एक बुज़र महिला समले में घायल हो गई जिनस्पताल ने जाना पड़ा और अमावस की रात किस तरह खतरनाक साबित होई तीन अलग-अलग जगों पर इस भेडिये ने हमला किया काले अंधेरे का फायदा उठा कर ड्रोन से निगरानी चल रही है हतियार प्रशासन के पास है भेडिये ने कुल मिला कर दसवा शिकार कर डाला है क्यामरे में दिखाए भेडिया और लंगडे भेडिये की तलाश लगतार की जा रही है और भेडियों के हमलों का मुख्य मंत्री ने भी संग्यान लिया है अब सरो को सीम योगी ने आदेश दिया है कि जरूर और हर संभव कदम उठाए जाए भेडियों को पकड़ा जाए, हमलों को रोका जाए, सुरक्षित कैसे रहना है ये भी लोगों को बताया जाए जन प्रतिनिदियों का भी सयोग लिया जाए, सरकार ने भेडियों के हमलों को आपदा गोशित कर दिया है और पिड़तों के लिए हर संभव मदद के लिए कहा है सीम ने वनमंत्री से कहा कि वन विभाग के कर्मियों को बहराईच, सीतापोर, लखीमपूर, पीली भीट, बिजनौर और दूसरे प्रभाविच शेत्रों में लगाएं सभी विभागों की जोइंट पेट्रोलिंग बढ़ाई जाए